Hello students, welcome back in my channel. This is Rajnath Rai. तो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक नया मेथड लेकर आया हूँ क्लास एट के बच्चों के लिए कि वैदिक मैथ्स की सहायता से किसी भी नंबर का कैसे स्क्वायर रूट फाइंड किया जाए। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और देखते हैं कि किसी भी नंबर का वैदिक मैथ्स की सहायता से द्वंद्व योग द्वारा मेथड से किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो आइए बच्चों, हम एक एग्जांपल लेते हैं आप लोगों के सामने। यहाँ पर एग्जांपल मैं शो कर रहा हूँ स्क्रीन पे। मेरा एग्जांपल है नाइन सिक्स जीरो फोर। इस नंबर का हमको स्क्वायर रूट फाइंड करना है शॉर्टकट मेथड से, वैदिक मेथड से। तो क्या करेंगे, सबसे पहले बच्चों हम लोग राइट हैंड साइड से दो डिजिट का एक ग्रुप बना लेंगे। ये हमारा एक ग्रुप हो जाएगा और बाकी जो बच जाएंगे, रिमेनिंग जो डिजिट्स बचेंगे वो हमारा सेकेंड ग्रुप होगा बच्चों। तो ये जीरो फोर जो हमारा फर्स्ट ग्रुप है, इस ग्रुप के लास्ट में फोर है। तो बच्चों आप बताइए कि कौन ऐसा नंबर है जिसके लास्ट में, स्क्वायर के लास्ट में फोर आता है। तो दो नंबर हो सकता है स्टूडेंट, टू ऑब्लिक एट, यानी दो और आठ का स्क्वायर आप कीजिएगा तो इसके स्क्वायर के लास्ट में फोर आएगा। तो हमारा जो फर्स्ट ग्रुप है इसका स्क्वायर रूट दो और एट में से कोई एक हो सकता है। आइए आगे देखते हैं कि दो और आठ में से कौन सा होगा। ये नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट ग्रुप से डिपेंड करेगा। यहाँ पे 96 है बच्चों, नेक्स्ट ग्रुप। अब बताइए 96 यहाँ पर है, कौन ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर 96 से कम होता है स्टूडेंट? तो कौन सा नंबर है, नाइन नंबर है, वो नंबर है नाइन। ये हमारा सेकेंड ग्रुप का स्क्वायर रूट नाइन फिक्स हो गया। अब इस नाइन पे डिपेंड करता है कि दो और आठ में से कौन सा हम नंबर को चूज करेंगे। इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पे जो नाइन है, नाइन से एक ज़्यादा, नाइन से एक ज़्यादा, nine into nine into ten, एक ज़्यादा टेन हुआ, नाइन इंटू टेन कितना हुआ बच्चों, नाइन्टी। यहाँ पे आपको लिखना है नाइन्टी, नाइन इंटू टेन कितना हुआ, नाइन्टी हुआ बच्चों। तो आप बताइए नाइन से एक ज़्यादा हम लेंगे, ध्यान रखना है कि नाइन से एक ज़्यादा लेना है टेन और उसको मल्टीप्लाई कर देना है, नाइन इंटू टेन नाइन्टी। अब बताओ बच्चों यहाँ पे जो नाइन्टी सिक्स है, नाइन्टी सिक्स नाइन्टी से बड़ा है या छोटा? तो हम देख रहे हैं कि नाइन्टी सिक्स क्या है, नाइन्टी से बड़ा है। तो दो और आठ में कौन, दो और आठ में जो बड़ा नंबर है वही लेंगे, क्योंकि नाइन्टी सिक्स जो सेकेंड ग्रुप है वो नाइन्टी से बड़ा है। तो यहाँ पर दो और आठ में कौन सा नंबर बड़ा है, एट, तो यहाँ पर हम एट ले लेंगे। तो बच्चों नाइन सिक्स जीरो फोर का स्क्वायर रूट हो जाएगा नाइन्टी एट। ये वैदिक मैथ्स की सहायता से आप किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हम आइए एक अनदर एग्जांपल लेते हैं बच्चों। हम एक दूसरा एग्जांपल आप लोगों के सामने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, प्रस्तुत कर रहे हैं। आइए हम देखते हैं सेकंड एग्जांपल। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारा मैं नंबर लिया हुआ हूँ। Square root seven hundred eighty four का निकालना है, seven by six five seven five six nine का निकालना है, one three four five six का square root, one five six two five का निकालना है बच्चों। तो आइए यहाँ पर हम एक और एग्जाम्पल देखने की कोशिश करते हैं। एक दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, मान लीजिए मैं इस नंबर को लेता हूँ सेवन फाइव सिक्स नाइन। तो बच्चों आइए हम देखते हैं इस एग्जाम्पल को। तो क्या करना है, फर्स्ट स्टेप क्या है, राइट हैंड साइड से दो डिजिट का एक ग्रुप बना लीजिए। ये ग्रुप हो गया 69। अब बच्चों देखना है कि लास्ट में 9 है, कौन ऐसा नंबर है जो 9 से एंड होता है, वो नंबर है 3 का स्क्वायर 9 एंड 7 का स्क्वायर 49। तो 3 या 7, तो ध्यान रखना है बच्चों यहाँ पे 3 या 7 हम लिख लेंगे। ये दोनों में से कौन सा लेंगे डिसाइड करेगा सेकेंड ग्रुप पे। सेकेंड ग्रुप क्या है बच्चों, 75 है। 75 कौन ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर 75 से कम होता है, तो 8 8 जा 64। तो बच्चों हम क्या लिख लेंगे, 8 लिख लेंगे बच्चों। अब 8 का जो टेबल है ना, 8 का टेबल एक ज़्यादा, 8 से एक ज़्यादा, 8 इंटू एट से एक ज़्यादा क्या होता है 9, 8 9 जा कितना हुआ बच्चों 72। ओके, ये जो 72 है ना इसको सेकेंड ग्रुप से कंपेयर करना है। अब बताओ बच्चों 75 जो है एक 72 से बड़ा है या छोटा, तो हम देख रहे हैं 75 बड़ा है। तो 3 और 7 में कौन सा नंबर बड़ा है, 7, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे 7। तो बच्चों हमारा जो Square root हो गया 87 हो गया, 87 हमारा Square root हो गया 7569 का। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किसी भी इस नंबर का Square root हम लोग वैदिक मैथ्स की सहायता से आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं बच्चों। तो ये हमारा वैदिक मैथ्स की सहायता से Square root रहा। तो बच्चों आइए एक और एग्जाम्पल आप लोग के सामने हम रख रहे हैं, एक अनदर एग्जाम्पल। सबसे बड़े नंबर ये है 15625 का Square root निकालते हैं बच्चों। तो सबसे पहले हम इसका ग्रुपिंग करेंगे। राइट हैंड साइड से दो डिजिट को निकाल दीजिए, आपका 25, एक ग्रुप 1 हो गया और ये 156 आपका ग्रुप 2 हो गया। तो ये बच्चों देखते हैं लास्ट में 5 है, तो इसका तो बच्चों फिक्स है कि 5 एक ही नंबर के स्क्वायर में आता है 5, इसमें आपको कोई डाउट्स नहीं है। तो आपका एक हो गया, आपका 5 Square root ले लेंगे। सेकेंड ग्रुप क्या है 156। तो बच्चों आप बताओ कौन ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर 156 से कम होता है बच्चों, तो 12 का स्क्वायर क्या होता है 144, 13 का स्क्वायर 169, 13 ज़्यादा हो जाएगा बच्चों, तो 12 का स्क्वायर 144, तो यहाँ पे लिख लेंगे 12। तो हमारा Square root हो गया 125, इसका Square root हमारा हो गया 125। जिस डिजिट, जिस भी इस नंबर के लास्ट में अगर 5 हो बच्चों तो उसका Square root डायरेक्टली निकाल सकते हो। 5 लिख लो, फर्स्ट डिजिट का, फर्स्ट ग्रुप का Square root 5 लिख लो और सेकेंड ग्रुप का उससे कम जो भी नंबर का स्क्वायर है उसको डायरेक्ट लिख लो 12। आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है बच्चों। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा और आप लोग इसकी सहायता से आसानी से समझ जाएंगे। अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होता है, कोई भी आपको डाउट्स होते हैं, तो आप मुझे यहाँ पे देखने के बाद आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोग के जो भी प्रॉब्लम होगा उसको सॉर्ट आउट कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much बच्चों, have a nice day.